नमस्कार, जय हिंद। SRjclasses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। पिछली कक्षा में हमने बलरामपुर जिले के बारे में पढ़ा, तो कुल मिला के सरगुजा संभाग में हमारा एक जिला शेष बचता है जो कि है हमारा जशपुर जिला। ठीक है, तो आज उसी पर बात करेंगे हम। छोटा सा जिला है, ज्यादा कुछ है नहीं इसमें। देखते हैं चलिए जशपुर जिला को। ठीक है, तो हेडिंग क्या है हमारा, जशपुर डिस्ट्रिक्ट या फिर जशपुर जिला। ठीक, जशपुर जिला। तो जशपुर जिला को हमको देखना है। देखो, तो एक उसका आउटलाइन तैयार कर लेते हैं हम, है ना। ये कुछ इस तरीके से हमारा जशपुर जिला। ठीक, ऊपर इसके है हमारा क्या, बलरामपुर जिला। ठीक, नीचे है इसका रायगढ़ जिला, इधर है सरगुजा जिला। वहीं सरगुजा जिला और यह है देखिए कुछ इस तरीके से सरगुजा जिला है और यह है अंबिकापुर जिला मुख्यालय। इधर हम बात करें, यहां तक है झारखंड और यहां से चालू है उड़ीसा। ठीक, क्लियर हुए बॉर्डर्स इसके। याद रखेंगे उन्नीस सौ अंठानवे में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में रायगढ़ जिले से अलग होकर के जशपुर जिला हमारा बना था। इसके बॉर्डर्स कौन कौन से जिले को लगते हैं, कौन कौन से राज्य को लगते हैं, तो देखो ऊपर में बलरामपुर जिला, इधर सरगुजा जिला, नीचे रायगढ़ जिला, और इधर दो स्टेट, ऊपर झारखंड और फिर नीचे का हिस्सा जो है वो उड़ीसा से लगता है। ठीक, क्लियर हुई इतनी बातें। अब अंबिकापुर से जो सरगुजा जिला जिले में हमने पढ़ा था, राजधानी सॉरी जिला मुख्यालय अंबिकापुर, वहां से एक नेशनल हाईवे आती है कुछ इस तरीके से, और ये फिर रांची झारखंड को निकल जाती है। अभी कौन सी नेशनल हाईवे है, तो ये वही नेशनल हाईवे है जो मध्य प्रदेश के कटनी, कटनी से फिर कोरिया जिला, फिर सूरजपुर और फिर सरगुजा को क्रॉस करते हुए इधर जशपुर से आगे जाती है। तो कौन सी नेशनल हाईवे है ये, नेशनल हाईवे नंबर तैंतालीस।
इस तरीके से नेशनल हाईवे नंबर तैंतालीस। ठीक, इसमें जैसे ही आप एंटर करेंगे तो आपको एक जगह पड़ेगा जिसका नाम अभी बहुत ज्यादा लिया जा रहा था कि जिला बनेगा करके, हालांकि बना नहीं वो, तो वो है पत्थलगांव। ठीक, पत्थलगांव। पत्थलगांव से थोड़ा आगे जाएंगे तो पड़ेगा लुडेंग। लुडेंग लुडेंग से आगे जाएंगे तो आपको पड़ेगा कांसाबेल। कांसाबेल से आगे जाएंगे तो आपको पड़ेगा कुनकुरी, और कुनकुरी से आगे जाएंगे तो आपको पड़ेगा यहां पर जशपुर। जशपुर। ठीक, याद कीजिए, पत्थलगांव, पत्थलगांव के बाद लुडेंग, लुडेंग के बाद कांसाबेल, कुनकुरी, जशपुर। पत्थलगांव, लुडेंग, कांसाबेल, कुनकुरी और जशपुर, ये पांच जगह। इसके बाद देखो यहां से अब ऊपर देखना, ठीक है, तो यहां पर आपको एक जगह पड़ेगी बगीचा। ठीक, यहां पर आपको एक जगह पड़ेगा मनोरा, और यहां पर आपको एक जगह पड़ेगा दुलदुला। तीन जगह ऊपर, बगीचा, मनोरा और दुलदुला। बगीचा, मनोरा, दुलदुला। नीचे दो जगह, फरसा बहार और यहां पर एक जगह है तपकरा। फरसा बहार और तपकरा। चलिए याद कीजिए इतनी जगहों को पहले आप। एंटर करेंगे आप कहां से? अंबिकापुर से नेशनल हाईवे नंबर तैंतालीस में, मतलब अंबिकापुर में आप बैठे हैं, आपने गाड़ी चालू की और नेशनल हाईवे नंबर तैंतालीस में निकल गए। जैसे ही आप जशपुर जिले में प्रवेश करेंगे, थोड़ी दूर आने पर आपको पत्थलगांव पड़ेगा। पत्थलगांव से आगे जाएंगे तो लुडेंग पड़ेगा, लुडेंग से आगे जाएंगे तो कांसाबेल पड़ेगा, कांसाबेल से आगे जाएंगे तो कुनकुरी, और उसके बाद आप पहुंचेंगे जशपुर। और आगे निकल गए तो आप झारखंड चल देंगे, वहां की राजधानी है रांची, एम एस धोनी का घर है ना, वहां पहुंच जाएंगे। फिर देखो ऊपर तीन जगह, बगीचा, मनोरा, दुलदुला। बगीचा, मनोरा, दुलदुला, ठीक है। इसके बाद नीचे दो जगह, फरसा बहार और तपकरा। फरसा बहार और तपकरा, ठीक। तो अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, तहसील देखते हैं इसमें। तो कितने तहसील हैं काउंट कीजिए। तो कितने तहसील हैं यहां पर?
आठ तहसील कौन कौन से हैं, चलो गिनते चलते हैं। ठीक, बगीचा, मनोरा और दुलदुला, तीन। बगीचा, मनोरा, दुलदुला, तीन। फिर यहां से पत्थलगांव, कांसाबेल, कुनकुरी और जशपुर, चार। चार पड़ेंगे आपको रोड में, पत्थलगांव, कांसाबेल, कुनकुरी और जशपुर। तीन ऊपर कौन कौन से? बगीचा, मनोरा, दुलदुला, और एक नीचे फरसाबहार। इस तरीके से आठ तहसील हो गए। ये कितने तहसील हो गए? आठ तहसील। ठीक, देखो अगर कुछ प्राकृतिक क्षेत्र की बात करें तो ये वाला जो एरिया है पूरा, ये ये है हमारा जशपुर पाट, जशपुर पाट। और यहां पर है ये एरिया, ये है पंडरा पाट। मैंने बताया था ना पिछली क्लास में, दो पार्ट हमको कहां पढ़ेंगे? जशपुर जिला में। पाट प्रदेश क्या होते हैं यह भी मैंने पिछली कक्षा में चर्चा की थी। सात सौ मीटर से ऊंची हाइट के हों, समुद्र तल से अर्थात एम एस एल से, मीन सी लेवल से ये सात सौ मीटर ऊंचे हाइट के हों, लेकिन इनका जो वो है क्या बोलते हैं स्थल है वो समतल हो, ठीक, सरफेस समतल हो इनका, और सात सौ मीटर से ऊंची हाइट के हों, तो क्या कहलाएंगे ये? पाट। तो दो पाट प्रदेश यहां पर याद रखेंगे, जशपुर पाट और पंडरा पाट। ठीक है, देखो यहां बगीचा तहसील है, इसी बगीचा तहसील में एक चोटी है जिसका नाम है बखोना चोटी, बखोना चोटी। और यही बखोना चोटी से एक नदी निकलती है, कुछ इस तरीके से ऊपर जाती है, बलरामपुर और झारखंड की सीमा बनाती हुई, और ये नदी है कन्हार नदी। ठीक है, और यहीं पर पंडरा पाट में एक जगह है खुर्जा पहाड़ी, खुर्जा पहाड़ी, यहां से एक नदी निकलती है और नीचे जाती है। ये कौन सी नदी है? तो ये है ईब नदी। ठीक, दो नदियां देखा हमने, कौन कौन सी? कन्हार नदी कहां से निकलती है? जशपुर जिला के बगीचा तहसील के बखोना चोटी से कन्हार नदी। वहीं ईब नदी जशपुर जिला के पंडरा पाट के खुर्जा पहाड़ी से ईब नदी निकलती है। याद रखेंगे ईब नदी पर है बेने, वाटरफॉल, बेने वाटरफॉल। ठीक, इसके अलावा यहां आपको जशपुर जिले में कौन कौन से वाटरफॉल पड़ेंगे, तो पड़ेंगे रानीदाह, राजपुरी, दमेरा। रानीदाह, राजपुरी और दमेरा और साथ में बेने, ये चार वाटरफॉल आप याद रखेंगे जशपुर जिला में। कौन कौन से वाटरफॉल? रानीदाह, राजपुरी, दमेरा। रानीदाह, राजपुरी, दमेरा और बेने, ये चार वाटरफॉल आप याद रखेंगे कहां? जशपुर जिला में। और दो नदियां कौन कौन सी? ईब नदी, कन्हार नदी। ऐसा नहीं कि और कोई नदियां नहीं है, बट अभी खाका तैयार करने के लिए आप इतना ही याद रखेंगे। ठीक है, इतनी बातें क्लियर हुई। यही बगीचा तहसील के पास एक जगह है, ये इसका नाम है कैलाश गुफा। कैलाश गुफा, ये कैलाश गुफा जो है ये संत गहिरा गुरु जो थे ना हमारे, जिनका नाम से अंबिकापुर यूनिवर्सिटी का नाम रखा गया है, संत गहिरा गुरु यूनिवर्सिटी, तो वो गहिरा गुरु का आश्रम था यही कैलाश गुफा। अब गहिरा गुरु कौन थे? तो गहिरा गुरु का मूल नाम था रामेश्वर, और जशपुर जिले के ही लैलूंगा तहसील के अंतर्गत गहिरा ग्राम में इनका जन्म हुआ था। और इनका नाम तो रामेश्वर था, लेकिन अब ये गहिरा से ताल्लुक रखते थे, इसलिए लोग इनको गहिरा गुरु गहिरा गुरु बोलना शुरू किए और उसी नाम से ये प्रसिद्ध हो गए। देखिए उस समय जो उरांव जनजाति थी ना, तो उरांव जनजाति के लोग अपने आप को काफी निम्न स्तर का मानते थे और जो हमारी मूल धारा है विकास की उससे कहीं ना कहीं कटकर रहने की कोशिश करते थे। तो ऐसे में गहिरा गुरु ने उनको एहसास दिलाया कि भाई कोई तुम आलतू फालतू इंसान नहीं हो, तुम तुम जो भीम थे ना, महाभारत के भीम, उनके पुत्र घटोत्कच के वंशज हो तुम, तो तुम अपने आप को कम मत समझो। और इसी समय क्या था, यहाँ पर धर्मांतरण चल रहा था बहुत ज्यादा मामला, मतलब तेजी से, और उरांव जनजाति के लोग ही धर्मांतरण में सबसे ज्यादा इन्वॉल्व थे। मतलब उरांव जनजाति के लोग ईसाई धर्म को ग्रहण कर रहे थे। तो ऐसे में उनको फिर से उनका मूल जो वैदिक धर्म है वो याद दिलाना, उनकी मूल संस्कृति याद दिलाना और उस धर्मांतरण को रोकना, इस क्षेत्र में इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। इसके साथ साथ इन्होंने आदिवासी लोगों की शिक्षा, उनकी चिकित्सा, उनके रहन सहन के ढंग, उनकी संस्कृति, इन सारी चीजों के लिए बहुत ज्यादा अच्छे से काम किया था। और इसीलिए गहिरा गुरु को हम आज तक एक महापुरुष के रूप में देखते हैं, एक संत के रूप में देखते हैं। तो उनका आश्रम कहाँ था? यही बगीचा तहसील में कैलाश गुफा में, वो भी है हमारे जशपुर जिला में। ठीक, इसके अलावा पत्थरगांव तो चलो एक तहसील है। लुडेंग, लुडेंग जो है इसको बोलते हैं टमाटर की मंडी।
सर्वाधिक मात्रा में छत्तीसगढ़ में टमाटर कहां होता है? तो यही पत्थलगांव लुड़ेंग वाले क्षेत्र में होता है। और टमाटर की मंडी आपसे पूछेगा तो आप लगा के आएंगे क्या? लुड़ेंग। ठीक, इसके बाद कांसाबेल, तो एक तहसील है कांसाबेल। कुनकुरी, कुनकुरी में याद रखेंगे संपूर्ण भारत का ही नहीं अपितु संपूर्ण एशिया का second largest largest church church संपूर्ण एशिया का सेकंड लार्जेस्ट चर्च जो है वो हमारे छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले के कुनकुरी में है। और इस चर्च का क्या नाम है? तो इसका नाम है रोजरी की महारानी महागिरजाघर। रोजरी की महारानी महागिरजाघर इसका नाम है। और यह संपूर्ण एशिया का सेकंड लार्जेस्ट चर्च है, दूसरा सबसे बड़ा गिरजाघर है। तो पहला कौन सा है? तो पहला संपूर्ण एशिया का सबसे पहला मतलब सॉरी सबसे बड़ा चर्च कौन सा है? तो वो नागालैंड में है। ठीक है, हमारे छत्तीसगढ़ में नहीं है। छत्तीसगढ़ में सिर्फ सेकंड लार्जेस्ट है जो कि जशपुर जिले के कुनकुरी में है। फर्स्ट कहाँ है? तो फर्स्ट नागालैंड में है। ठीक है, इसके बाद आता है आपका जशपुर, तो जशपुर जिला मुख्यालय है। ठीक है, इसके साथ साथ तहसील भी है। यहां पर आप देखेंगे फरसाबहार, फरसाबहार एक तहसील है। तपकरा, तपकरा जो है इसको कहा जाता है छत्तीसगढ़ का नागलोक। नागलोक सांपों के लिए प्रसिद्ध है, अलग अलग प्रकार के सांप पाए जाते हैं सबसे ज्यादा कहां पर? तपकरा में। और उसको छत्तीसगढ़ का क्या कहा जाता है? नागलोक। इसके बाद दुलदुला, ऊपर मनोरा और बगीचा, तो बगीचा तहसील है। बगीचा सबसे ज्यादा फेमस है अपने वाणिज्यिक फसलों के लिए, जैसे मतलब बागानी फसलों के लिए, जैसे नाशपाती, लीची, इस टाइप की जो फसलें होती है ना, बागानी फसलें, वो बगीचा में बहुत ज्यादा मात्रा में उगाई जाती है और इसीलिए उसका नाम भी बगीचा रख दिया गया है, क्योंकि बागानी फसलें वहां पर उगाई जाती हैं, है ना। तो ये बगीचा तहसील हो गया। अब देखते हैं और कुछ तो यहाँ पर है नहीं, बस यहाँ पर एक याद रखेंगे आप, मड़वा रानी माता, सॉरी खुड़िया रानी माता का मंदिर, खुड़िया रानी माता का मंदिर है। और यहीं पर कन्हार नदी में यहाँ पर खुड़िया रानी वाटरफॉल भी है, तो आप इसी में ऐड कर लीजिए वाटरफॉल वाले लिस्ट में खुड़िया रानी वाटरफॉल। ठीक, खुड़िया रानी वाटरफॉल। तो पांच वाटरफॉल हो गए अपने पास, खुड़िया रानी, रानी दाह, राजपुरी, दमेरा और बेने। इस तरीके से पांच वाटरफॉल हो गए हमारे पास। और क्या है यहाँ पर, हाँ देखो ये बीच वाले एरिया में यहां पर है ना, देखो यहां पर है बादल खोल, बादल खोल, बादल खोल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, बादल खोल वन्यजीव अभ्यारण्य। उन्नीस सौ पचहत्तर में इसका गठन किया गया था और एक सौ पांच स्क्वायर किलोमीटर के एरिया के साथ छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है, तो वो है बादलखोल अभ्यारण्य। यहां पर लिख देता हूं मैं, उन्नीस सौ पचहत्तर में इसका गठन हुआ है, एक एक सौ पांच स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है। ठीक है, उन्नीस सौ पचहत्तर में गठन, एक सौ पांच स्क्वायर किलोमीटर के एरिया के साथ छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है, तो वो है बादलखोल, जो कि है छत्तीसगढ़ के सरगुजा संभाग के जशपुर जिले में। ठीक, इतना इंफॉर्मेशन एक बेसिक तौर पे आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है, तो इतनी चीजों को आप अच्छे से पढ़िए और इस तरीके से हमारा जो सरगुजा संभाग है वो कंप्लीट होता है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम फिर से हाजिर होंगे आपके सामने एक नए संभाग के साथ, एक नए जिले के साथ। तो इस क्लास में बस इतना ही। Thank you so much.